इस वक्त की बहुत बड़ी खबर लोगस्वाचुराव 2019 से जड़ी हुई आ रही है जहां पर दोस्तों दूसरे चरण के प्रचार जमाप्त होने से पहले पिछली राप को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने एक जबर दस्त रोडसों किया है उडिसा के भूबनेश्वर मे और सीधे तोर पर नवीन पटना एक सरकार को ललकारते हुए नजरार हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी दरसल दोस्तों प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के रोडसों में जबर दस्त रुटसा देखा गया और पूरे भूबनेश्वर में नरेंद्र मोदी जिन्दाबा करी और घंटी को दबाना बहुत जरूरी है हम आपको बता दे कि एक बहुत बड़ी ख़बर निकल का सामने आ रही है जहां पर दूसरे चरण के चुनाब प्रचार समाप्त हो चुके हैं और पीम नरेंदर मोदी ने ओड़ी सा के भूगनेसर में बहुत बड़ा रोडसों किय है और उनके रोडसों में जबर 10 तरीके से भारी भीड उमरी है और दोस्तों राजधानी पूरी तरह से भूबनेसर मोदी मोदी के नारे से गूंजता हुआ नजराया है एक तरफ जहां पर लोग एयरपोर्ट पर बार मुंडा सभाइस तल तक माल पर लोग प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के इंतिजार में खड़ेते वहीं जैसे ही प्रधान मतरी नरेंदर मोदी पहुँचे हैं एक जलक पाने के लिए जबर 10 तरीके से उत्साहा जनता नजराई है और चारो तरफ मोदी मोदी के नारे लगने लगे हैं जिसके बाद दोस्तों अब कयास लगाए जा रहे हैं कि भूगनेश्वर के अंदर कहीं न कहीं भारतिय जनता पार्टी सबसे वड़ी ताकत बनके उबर सकती है इसमें कोई दोराई नहीं होगी दरसल दोस्तों उडिसा पस्चिम बंगाल से सटा हुआ राज्य है और भारतिय जनता पार्टी ने अपनी रणनीती के तहत इन दोनों राज्य से बड़ी संख्या में लोक सबा की सीटे जीतने के सासाथ विधान सबा के चुनाप की जादातर सीटे जीत कर सरकार बनाने की कोशिस कर रही है हम आपको बता दे कि भारतिय जनता पार्टी के दिगज नेता धर्मेंदर प्रधान लगातार उडिसा में मेहनत करते हुए नजर आ रहे हैं और प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के सफल रोड्सों के पीछे उनका बहुत बड़ा योगदान माना गया है इसी के साथ पस्चिम बंगाल में भी इस रोड्सों का बहुत बड़ा सर पड़ेगा हम आपको बता दे कि भारतिय जनता प और ऐसे में प्रधान मतरी नरेंदर मोदी के दूसरे चनल के परचार के अंतिम दिन गूबनेशन में जबर दस्त रोड्सों करके साफ इस बात के संकेत तो देही दिये हैं कि भारतिय जनता पाटी उडिसा में एक बहुत बड़े बढ़त की और बढ़ रही है दोस्तों वक्ती बैध बड़ी खबर जहां पर ममतावनर जी के लिए बंगलादेसी स्टार्म ने किया है परचार और ग्रहम अंतराले ने ब्लैक लिस्ट कर दिया है दरसल दोस्तों बंगलादेसी अभी नेता फिर दोस्तों अहमेद्वार के समर्तन में सोंबार को चुनाप परचार किया है हमाँ आपको बता दे कि लोक्सबा चुनाप 2019 के लिए पश्ची मंगाल में ममतावनर जी सरकार के लिए चुनाप परचार करना बंगलादेस के अभी नेता फिर दोस्तों अहमेद्वार को पारी पड़ गया है दरसल ग्रहम अंतराले ने ब्योरो और इमिग्रेशन क दोस्तों बंगलादेस के अभी नेता फिर दोस्त अहमेद्वार के समर्थन में सोंबार को चुनाप परचार किया था जिसके बाद बंगलवार को ग्रहम अंतराले ने खोल का ता के विदेस छेत्रिय पंजी करन अधिकारी से इस मामले में रिपोर्ट मांगी है बता दे कि बंगलादेस के अभी नेता फिर दोस्त अहमेद्वार के अगरवाल के समर्थन में चुनाप परचार किया है जिसके बाद दोस्तों ये विवाद और आगे बढ़ता हो नजर आ रहा है और भारतिय जन्ता पार्टी ने तिरन्मूल कॉंग्रेस पर निसाना साथना सुरू कर 2019 के लिए कॉंगेस पार्टी ने तीन और उमिधारों के नाम की घोषणा कर दी है लगनों से कॉंगेस पार्टी न अपना प्रत्याशी खड़ा किया है लगनों लोकसभास से आचारे परमोट को उमिधार बनाया गया है इसकारति ये है कि आचारे परमोट का मुकबला के इ बीजेपी के उमिद्वार पर लटकी हुई है हम आपको बता दे कि इस सीट पर बीजेपी के लंबे समय से सांसद रही सुमित्रा महाजन ने चुनाव ना लड़ने से इंकार कर दिया है इसी के साथ उन्होंने इंकार करते हुए यूपी के कैसर गंज के अंदर कॉंग्रेस प बड़ी खबर निकल का सामने आ रही है जिससे हमने आपको पलपल की अपडेट के तायत रूबरू कर आई है एक और बहत बड़ी खबर जहां पर बिहार में आर जेडी को तकड़ा जटका लगता हुए नजरा रहा है लालू के भरोसे मन नेता निर्दलिये चुनाव उसे स्तीफा दे दिया है वहां मदवन्नी से टिकट की मांग कर रहे थे यहां सीट महा गडबंदन के सयोगी विकास सील इनसान पार्टी के लिए चली गई है वी आई पी ने यहां से बदरी कुमार परवा को टिकट दे दिया है एक दोर फादमी को लालू यादब के सबसे करीबी निताओं में माना जाता था और भरों से मन माना जाता था ग्यात हो कि इससे पहले कॉंग्रेस के निता सगील एमद ने भी पार्टी से बागी तेवर अपनाते हुए सीधे तोर पर निर्दलिये चुनाब लड़ने का एलान कर दिया था इसके साथ ही दोस्तों भारत प्रतानमंति नरेंदर मोदी ने एक इंटर्विव दिया है जिसमें चुनाब में रास्टवात के मुद्धे पर बोले पीम मोदी मीडिया में कुछ लोग हाईपर सेकुलर है दरसल दोस्तों चुनाब के अंदर बाला कोट के जरिये रास्टवात का हतियार बनाने के सवाल प्रतानमंति नरेंदर मोदी ने कहा है कि मीडिया में एक छोटा सा वर्ग है या यू कहूँ कुछ हैपर सेकुलर है दरसल दोस्तों किसी भी चीजमें सरकार और मोदी को घहरने का तरीका बनाया जाता है हम आपको बता दे कि प्रतानमति नर्जंद मोधी ने एक और बड़ा इंटर्वियू दिया है जिस इंटर्वियू उन्हें सारी बातों पर अपना जवाब देते हुए वायू सेना की और से बाला कोट में किये गए एर स्ट्राइक के मुद्धे को बेवजह भुनाने के सेकुलर है इन लोगों को किसी भी चीज में सरकार और मोधी को घिरने का तरीका बनाया हुआ है उन्होंने आगे कहा कि हमारे देश में बूफोर्स का मुद्धा था इसी पाप को धोने के लिए बिना किसी सबूत के 6 महीने तर किसी भी जाच के ये बोलते रहे कि राफाइल गंभीर आरोप लगते हुए नजरा रहे हैं दरसल ब्रतान मंतरी नरेद मोधी के नाम पे राहूल गांदी की रैली में भीड जुटाने की एक बड़ी ख़बर निकल का सामने आई है भारते जंता पार्टी ने सोंबार को एक अधिकारी ट्वीटर एकाउंट से 41 सेगंड क एक वीडियो सेयर किया है जिसमें लोग बता रहे हैं कि कॉंग्रिस वाले ने उनको बताया कि मोधी जी की रैली है और लोग देखने के लिए आ गए यानि सीज़ तोर पर राहूल गांदी की रैली को मोधी की रैली बता कर भीड जुटाने का ये बहुत बड़ी खबर नि हैं नेताओं की बढ़ती बच जुबानी पर आयो जी तीस दंगल में दोनों दलो के कारेकरताओं में मारपीट पर उतारू हो गए हैं इसमें कुछ लोगों को चोट भी आई है जबकि उत्तेजित कुछ कारेकरताओं ने कुरसी में तोर फोड की है मंच पर मौजूद नेत कि कारेकरता सांथ हो पाए हैं और दोनों कारेकरताओं के बीच में जबर्दस्त विवाद देखने को मिला हैं आपको बता दे कि भारती जंता पार्टी और समाजवादी पार्टी उत्तरप्रदेश में एक दूसरे से मुकाबला कर रही है ऐसे में कारेकरताओं में जो जो है उसको लेकर आपस में भोस गवाते हुए और आपस में ही लड़ाई दंगया करते हो नजरा रहे हैं इसी के साथ एक और बहुत बड़ी कबाद जहां पर बिहार के कटिहार में कॉंट्रिस के ने था नब जो सिंग सिद्दू के बयान को लेकर चुनावायोगत हो गया है दरसल दोस्तों उमिद्वार तारीक अनवर को वोट देने की मांग करते हुए सिद्दू नजरा रहे हैं और इस बीज उन्होंने जो एक बयान देद दिया है जिसके बाद अब सिद्दू बैक फूट पर नजरा रहे हैं सिद्दू ने क्या कहा था उन्होंने कहा था कि उनके नाम पर नजरा रहे है नव्जो सिंग सिद्धू और इस पर अब जांच होनी है चुनाव आयोग के द्वारा इसकी जो भी रिपोर्ट निकल का सामने आएगी जिस भी तरह की कारवाई की जाएगी हम आपको पल-पल की अपडेट के तैत रूबरू कराएंगे सारी जा सकते हैं कि 2019 के लोग स्वचनाव में आप किस तरह की चीजें आगे बढ़ते वर देखते हैं और 2019 के लोग स्वचनाव से जुड़ी हुई बहुत बड़ी ख़बर निकल का सामने आ रही थी इसी के साथ प्रधान में नरेंद मोधी को लेकर अगर आप भी लगता है कि 2019 के ल अग्याएब की लगता है कि लुड़ी हुई